बढ़ती हुई उम्र के साथ जोड़ों का दर्द भी बढ़ने लगता है। घुटनों में दर्द, कमर में दर्द, ये समस्याएं बढ़ती हुई हम देखते हैं। आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं ऐसे तेरह घरेलू नुस्खे जो आप घर पर ही आजमा सकते हैं और इन जोड़ों के दर्द में काफ़ी राहत पा सकते हैं। तो इनमें से कुछ नुस्खों को आप आजमा के देखिए और घर पर बैठे-बैठे ही आराम पाइए। अगर आपको ऐसी तकलीफ है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही काम का साबित हो सकता है। डॉक्टर टोंगसे होमिओपॅथी ये चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन पर क्लिक करें तथा लाइक और शेयर करें। बीमारी से मुक्त स्वस्थ जीवन जिए। नमस्कार, मैं डॉक्टर शीतल टोंगसे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे इस युट्यूब चैनल पर। आपको अगर जोड़ों में दर्द है, पेन है, आपके लिए कुछ बहुत ही सिंपल से और आपके घर में किचन में मिलने वाली चीज़ों का इस्तेमाल करके आप आपके जोड़ों के दर्द से राहत पा सकते हैं। ऐसे सिंपल नुस्खे मैं आज बताने वाला हूं। इसमें से जो भी आपको फ़ायदेमंद लगे आजमा के देखिए और अपने जोड़ों के दर्द से राहत पाइए। पहला है मेथी। मेथी हर किचन में होती ही है। मेथी में एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं, यानी कि जो सूजन है वो कम करने की क्षमता मेथी में होती है। आपको मेथी का इस्तेमाल किस तरह से करना है, एक चम्मच मेथी का पाउडर लीजिए, एक ग्लास पानी में उसे मिलाइए और सुबह खाने के बाद आप ले सकते हैं। इससे आपके जोड़ों की तकलीफ जो है वो कम हो सकती है। दूसरा घरेलू नुस्खा है हल्दी। मेथी की तरह हल्दी भी एंटी इन्फ्लामेटरी यानी कि सूजन के लिए काम करती है। आपने क्या करना है, एक ग्लास आप दूध ले सकते हैं, उसमें एक चम्मच आप हल्दी मिलाइए और सुबह शाम दोनों वक्त आप इसे ले सकते हैं। तीसरा और बहुत ही सिंपल उपाय वो है सेंधा नमक। सेंधा नमक के भी काफ़ी अच्छे रिजल्ट घुटनों के दर्द में, जॉइंट पेन में पाए गए हैं। आपको इसका लगाने का तरीका मैं बता रहा हूँ। इसको लगाने का तरीका बहुत ही सिंपल है। आपको क्या करना है, एक कटोरी गर्म पानी लेना है और एक कप सेंधा नमक इसमें मिलाइए। फिर इस मिश्रण को आहिस्ता से आपके जोड़ों पर लगाइए, जहां पर दर्द है वहां पर लगाइए। कुछ देर तक दस पंद्रह मिनट तक रहने दीजिए, फिर धो लीजिए। ये भी काफ़ी लाभदायक सिद्ध होता है जॉइंट पेन में। चौथा है अदरक। जी हाँ, अदरक के अंदर जिंजरॉल नाम का एक तत्व होता है जो आपके घुटनों में बहुत फायदे का काम करता है। घुटनों के दर्द में काफ़ी आराम ये दे सकता है। इसको कैसे आप लेंगे, आपको क्या करना है, एक चम्मच अदरक का रस निकालना है, फिर उसमें एक चम्मच आप नींबू का रस डालिए और फिर आधा चम्मच शहद डालिए। इस मिश्रण को आपको दो से तीन दिन तक के रेगुलरली लेना है। सुबह और शाम आप ले सकते हैं। इससे आपके जॉइंट पे जो स्वेलिंग है, जो इन्फ्लामेशन आई है, वो भी कम हो जाएगी और दर्द जो है वो भी कम होने में इससे काफ़ी मदद मिल सकती है।
पांचवा और बहुत ही सिंपल उपाय वो है आंवला। आंवला पाउडर आप ले सकते हैं। एक चम्मच आंवला पाउडर लीजिए, एक चम्मच शहद में मिलाइए और इसे रोज सुबह और शाम लीजिए। इससे भी आपके जोड़ों के दर्द में आपको बहुत अच्छी राहत मिलेगी। छठवां और सिंपल उपाय, आपको क्या करना है, लहसुन की तीन से चार कलियां रोज सुबह निहार पेट, खाली पेट आपको लेनी है डेली। ये आप करेंगे पाँच से छः दिन तक इसका आप सेवन कीजिए। आपके joint pain में, घुटनों के दर्द में और जोड़ों के दर्द में काफ़ी राहत आपको महसूस होगी। सातवां घरेलू उपाय है नींबू। आधे नींबू का रस निकालिए और रोज आपको चार से पाँच दिनों तक इसे सेवन करना है। नींबू के अंदर यूरिक एसिड को रेगुलेट करने वाले फैक्टर्स होते हैं। आपका अगर यूरिक एसिड बढ़ा है, इसकी वजह से अगर आपको तकलीफ है, आपके जोड़ों में दर्द है, तो इसको कम करने का काम करेगा नींबू। आठवां उपाय, अगर आपके घुटने में, आपके जोड़ों में सूजन है, स्वेलिंग है, तो सिंपल सा काम आप कर सकते हैं, ठंडे पानी की शिकाई आप कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, कुछ पट्टियां ठंडे पानी में भिगोनी है, वो जहां पे भी आपको तकलीफ है वहां पे आप लगा सकते हैं। दर्द कम करने में, सूजन कम करने में इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। नाइन्थ नंबर का घरेलू उपाय है पारिजात। अगर आपको पारिजात के पत्ते मिलते हैं तो पाँच से छः पत्ते आपको लेना है, अदरक के साथ इसकी चटनी बनाना है और फिर दो से तीन चम्मच आप शहद ले सकते हैं और शहद के साथ आठ से दस दिन तक इसका सेवन कीजिए। इससे भी आपके जोड़ों के दर्द में काफ़ी राहत आपको मिलेगी। दसवां और बहुत ही सिंपल उपाय, आप रेगुलरली एक दस से पंद्रह दिन तक रोज नारियल पानी पीजिए। इसमें भी आपके जोड़ों के दर्द को कम करने वाले काफ़ी अच्छे रिजल्ट पाए जाते हैं। ग्यारहवां उपाय है एलोवेरा। एलोवेरा का गर निकालिए और इस जेली को जहाँ पे भी सूजन है, जहाँ पे तकलीफ है, वहाँ पे लगाइए, बीस मिनट तक रहने दीजिए और फिर धो लीजिए। आपको तकलीफ जो है उसमें राहत मिलेगी। बारहवां और बहुत ही इंपॉर्टेंट उपाय जो आपने करना ही चाहिए वो है पपीता। पपीता आप रेगुलरली खाइए, इसमें विटामिन सी जो है बड़ी मात्रा में पाया जाता है और इसी की वजह से आपके शरीर में होने वाली कैल्शियम की कमी वो भी इससे पूर्ति होगी और आपकी तकलीफ जो है वो भी कम होगी। सो रेगुलरली पपीता खाइए। तेरहवां और आखिरी उपाय, लाल मिर्च। जी हाँ, लाल मिर्च आपको खाना नहीं है बल्कि लगाना है। इसमें भी प्राकृतिक एनाल्जेसिक दर्द निवारक गुण पाए जाते हैं। आपको क्या करना है, आधा कप नारियल तेल लेना है, गर्म करके आप नारियल तेल ले सकते हैं। उसमें दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालिए और इस घोल को जहाँ पे दर्द है वहाँ पे लगाइए। लेकिन याद रखिए ये आपके आंखों में नहीं जाना चाहिए और आपको अगर जलन हो जाए तो इसको आपको रोकना है। तो थोड़े से प्रमाण में पहले करके देखिए, काफ़ी पेशेंट्स में इससे अच्छे रिजल्ट देखे जाते हैं। बीस मिनट तक इसको लगा के रखिए और फिर आप इसे धो सकते हैं। तो ये थे कुछ घरेलू नुस्खे जिनको इस्तेमाल करके या इसमें से कुछ नुस्खों को इस्तेमाल करके आप आपके जोड़ों के दर्द से राहत पा सकते हैं। लेकिन याद रखिए, कोई भी तकलीफ का कारण ढूंढना बहुत ज़रूरी है।
आपको घुटने की तकलीफ है, कमर की तकलीफ है, हाथ की तकलीफ है, ये देखना ज़रूरी है। कितने दिनों से है ये समझना ज़रूरी है, इसका क्या कारण है ये समझना ज़रूरी है और फिर जड़ से इसकी ट्रीटमेंट करना बहुत आवश्यक होता है। सो ये टेम्पररी इलाज तो कुछ दिन आप करके देख सकते हैं, लेकिन आपको ये तकलीफ अगर ज़्यादा दिनों से है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप होम्योपैथी की दवाई लीजिए। हम कुछ इन्वेस्टिगेशंस करेंगे, आपका स्टडी करेंगे, आपके स्वभाव के बारे में पूछेंगे, आपके बीमारी के बारे में विस्तृत जानकारी लेंगे और उसके आधार पर आपको सटीक दवाई देंगे। काफ़ी अच्छी अच्छी दवाइयाँ होम्योपैथी में हैं जिससे जोड़ों के दर्द से आप परमानेंटली ठीक हो सकते हैं। सो ज़्यादा नुस्खे या ज़्यादा घरेलू उपाय करने की बजाय अगर आप होम्योपैथी लेते हैं तो पूरी तरह से ठीक हो सकते हैं। आप किसी भी अच्छे होम्योपैथिक डॉक्टर से मिल सकते हैं या आप मुझसे भी कंसल्टिंग कर सकते हैं। मेरा नंबर मैंने नीचे दिया है। आशा करता हूँ ये नुस्खे आपको बहुत पसंद आए होंगे। इसी तरह की महत्वपूर्ण बातें मैं मेरे इस यूट्यूब चैनल पर शेयर करते रहता हूँ। अगर आपने अभी तक डॉक्टर टोंगसे होम्योपैथी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। सो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।